Hello friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं नेस्ले इंडिया लिमिटेड के बारे में। करेंटली हम डेली चार्ट पर हैं। डेली चार्ट पर देखेंगे, मैंने आपको यहाँ पर ब्रेकआउट दिया था कि अगर ब्रेकआउट करके निकलता है तो हम बाइंग कर सकते हैं। हिंदुस्तान यूनिलीवर में भी बाइंग था, अगर आप देखोगे वन इस टू टू या वन इस टू थ्री कंप्लीट किया था। मैंने क्लियरली कहा था अगर इस रेंज के ऊपर हमें ब्रेकआउट मिलता है तो हम बाइंग के लिए प्लान कर सकते हैं, देन कंटिन्यू कर सकते हैं, कन्फर्मेशन मिलता है। तो यहाँ पर कोई कन्फर्मेशन दिया नहीं है और वहाँ से अगर आप देखोगे कंटिन्यू फॉल कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर 15 मिनट और 30 मिनट चार्ट भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको कोई कन्फर्मेशन ज़्यादा दिखेगा नहीं वहाँ पर, क्योंकि ओपन हुआ था, देन इसके बाद डायरेक्टली फॉल करना स्टार्ट किया, क्लोजिंग किया, फिर इसके बाद से कंटिन्यू फॉल है अभी तक, ठीक है। क्या कर सकते हैं इसमें अगर हम ये देखें तो वीकली चार्ट ओपन करें सबसे पहले, तो वीकली चार्ट में देखोगे एक ठीक ठाक करेक्शन अभी दे चुका है। अगर हम इस वीक की बात करते हैं तो ये तो जस्ट स्टार्ट हुआ है अभी। टॉप से अगर आप देखोगे 15% का करेक्शन है, ठीक है। तो थोड़ा सा अगर हम पहले चलें मार्केट में, आ, मतलब अपने इसी स्टॉक में, और हम पहले देखें कितना मोमेंटम इसमें रहा है, तो जैसे यहाँ पर जो करेक्शन आया था वो करीब फिफ्टीन परसेंट का था, ठीक है। इसके पहले अगर हम देखें तो जो कोविड का क्रैश था, जो कोविड का क्रैश था ये सिर्फ पच्चीस परसेंट का था इसमें। इसके बाद जो मोमेंटम रहा कितना परसेंट का है, ये पंद्रह परसेंट है, ठीक है। ये वाला मोमेंटम ये बीस परसेंट है, ठीक है। तो एक मेजर क्रैश 2020 में आया था, एक 2020-22 में आया है। देन इसके बाद के अगर हम अभी बात करें जो करेक्शन इसमें आया है वो करीब पहले थर्टीन, थर्टीन या फिफ्टीन परसेंट का था। सेकंड वाला अगर हम देखें तो यह करीब एट परसेंट का था, ठीक है। और अगर आप इसको अभी देखोगे जो मोमेंटम अभी इसने दिया है तो अभी तक इसने फिफ्टीन परसेंट कंप्लीट किया है। तो अगर हम इसके रिटर्न पैटर्न के अकॉर्डिंग देखें तो पंद्रह से पच्चीस परसेंट का मोमेंटम ये हमें नॉर्मली देता है। और यहाँ पर अगर हम इसके पैटर्न को समझें अभी के टाइम में तो एक मेजर क्रैश आया तो दो छोटे क्रैश आपको देखने के लिए मिले, फिफ्टीन फिफ्टीन परसेंट ये करेक्ट किया है। देन एक मेजर करेक्शन आपको फिर ट्वेंटी परसेंट का देखने के लिए मिला। अभी थर्टीन परसेंट टेन परसेंट का दिया है और अभी फिर से फिफ्टीन परसेंट फॉल किया है। तो या तो हम करंट लेवल पर बेस बनाने वाले हैं, ठीक है, या फिर यहाँ से करीब पाँच या दस परसेंट का फॉल और आपको देखने के लिए मिल सकता है, जैसा इसका अभी तक का करीब चार साल का चार्ट रहा है, साथ में कोविड क्रैश को मिलाकर। इसके पहले का भी इसका मोमेंटम सेम है, आप इसको कितना ही प्रीवियस जाकर बैक टेस्ट कर लो, बहुत मेजर करेक्शन इसमें कभी आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा जब से लिस्ट हुआ है, ठीक है। यहाँ पर भी अगर आप इसका ये वाला करेक्शन भी देखोगे तो करीब तीस परसेंट का था, तो सत्ताईस परसेंट का हम करेक्शन ऑलरेडी देख चुके हैं अभी, ठीक है। और इसके बाद अगर आप यहाँ पर भी देखोगे तो वही पंद्रह परसेंट बीस परसेंट यहाँ पर भी सेम है। तो कोई मेजर करेक्शन इसमें अभी तक आपको देखने के लिए नहीं मिला है, तो कोई बहुत ज़्यादा पैनिक करने की बात नहीं है। अगर आपने अभी करंट लेवल पर बाय किया है या थोड़ा बहुत आपने ऊपर नीचे भी बाय किया है, देखिए बहुत रेयर चांस है कि ये कभी फिफ्टी परसेंट या फोर्टी परसेंट करेक्शन कर जाएगा, ट्वेंटी थर्टी परसेंट, क्योंकि अगर ये कोविड जैसे क्रैश में अगर फॉल नहीं करता है तो बहुत सिंपल सी बात है कि इसमें बहुत ज़्यादा सेलिंग नहीं आने वाला, क्योंकि इनके मोस्टली जो आप प्रोडक्ट्स की बात करोगे ना, कंपनी प्रॉफिट के ऊपर या इनके ऊपर नहीं चलती है, कंपनी चलती है कि कैसा सेल्स और कितना उसकी मतलब रिक्वायरमेंट कितनी है। तो इनके जो मोस्टली जो प्रोडक्ट हैं, अगर आप नेस्ले की बात करोगे तो वो ऐसे प्रोडक्ट हैं जो डेली लाइफ में यूज़ होने हैं। तो अगर आप मतलब बेसिकली अगर आप जिंदा हो तो आप उन चीज़ों का यूज़ करोगे, ऐसी चीज़ें हैं वो।
सीधी सी बात है। तो चाहे कितना भी कुछ भी रीज़न क्यों ना हो जाए, वो प्रोडक्ट तो आप यूज़ करने वाले हो। हाँ, अगर कंपनी ही बंद हो जाए किसी रीज़न से या उसका प्रोडक्शन बंद हो जाए वहाँ पर, तो चीज़ें अलग हैं। अगर प्रोडक्शन चल रहा है तो मतलब माल बिकेगा, प्रॉफिट होगा, कंपनी चलेगी, बहुत सिंपल सी बात है। तो कोई मेजर फॉल होगा इसके चांसेस कम है, ठीक है। तो हम यहाँ पर सबसे पहले, अब हमें पता चल गया है कि इसमें बहुत ज़्यादा फॉल नहीं आता है। हमने करीब 10 साल का चार्ट इसका बैक टेस्ट कर लिया वीकली चार्ट पर, डेली चार्ट पर और वीकली चार्ट पर दोनों पर। अब आ जाते हैं हम इसके अपने सपोर्ट के ऊपर कि कहाँ कहाँ इसका सपोर्ट दिख सकता है, ठीक है। बाकी ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको भी एनालिसिस चाहिए तो स्टॉक का नाम आप कमेंट कर सकते हो, और साथ में अगर आपको इंडेक्स व्यू चाहिए तो आप हमारा Telegram channel ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें उन्नीस सौ से ज़्यादा अभी मेंबर्स हैं, और इस पर आपको short term long term stock suggestion मिल जाएगा, आपको लर्निंग ट्रेड्स मिल जाएंगे और भी आपको काफ़ी सारा लर्निंग कंटेंट मिल जाएगा। तो जाकर जरूर चेकआउट कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। ये दो मेजर सपोर्ट अभी हमें दिखने वाले हैं और इसके बाद अगर इसके आगे जाता है तो हमें दो हज़ार रुपये का लेवल दिख सकता है। मेरे अकॉर्डिंग इन्वेस्टिंग का अच्छा लेवल है जहां से हम इन्वेस्टिंग के लिए या शॉर्ट टर्म या मिड टर्म ट्रेडिंग के लिए प्लान कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म के लिए करना है तो डेली चार्ट का वेट करिए प्राइस एक्शन का, ठीक है। कोई भी प्राइस एक्शन दिखता है या अच्छा रिवर्सल दिखता है तो हम बाइंग कर सकते हैं। बाकी मिड टर्म और लॉन्ग टर्म के लिए आई थिंक क्वांटिटीज़ को ऐड करना आप स्टार्ट कर सकते हो। यहाँ पर मैक्सिमम पंद्रह परसेंट और मानकर चल लो, अगर फॉल होता है पंद्रह परसेंट हम आ चुके हैं। हमने जितना भी चार्ट देखा उसमें तीस पैंतीस परसेंट से ज़्यादा का करेक्शन अभी तक हमें नहीं दिखा है, तो ये पंद्रह परसेंट अभी हो चुका है। अगर मैक्सिमम जाएगा तो ये तीस परसेंट का करेक्शन है जो कि हम दो हज़ार रुपये का तक का लेवल देख सकते हैं। तो अगर आप करंट लेवल से भी प्राइस अपनी क्वांटिटीज़ को ऐड करना स्टार्ट करते हो और यहाँ तक भी आते हैं तो बहुत ईजिली आपको एक अच्छा प्राइस यहाँ पर मिल सकता है। इसके अकॉर्डिंग हम इसको कंटिन्यू कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म के लिए बहुत सिंपल है, करंट लेवल से अगर रिवर्स देना स्टार्ट करें तो बाय कर लो, यहाँ पर आकर रिवर्सल दे तब भी बाइंग कर सकते हैं, और यहाँ पर आकर रिवर्सल मिलता है तब भी बाइंग के लिए प्लान कर सकते हैं। स्टॉप लॉस बहुत छोटा होगा दो या तीन परसेंट का, और रिटर्न में आप नौ दस परसेंट का मोमेंटम प्लान कर सकते हो। बाकी ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको एनालिसिस चाहिए तो स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हो। सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल्स के लिए आप हमें Telegram channel पर मैसेज कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.